हाई नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे चैनल पे और मैं आगया हूं बहुत सारी अपडेट्स लेकर डिलिवरी डिस्पैच इसके लावा बाड़ी पार्ट्स बैटरी कॉस्टिंग और ठेर सारी अपडेट्स मतलब जिनका भी 30 तारीक को 30 अपरेल का हैं सबसे पहली अपडेट्स जो हमारे पास आरही है वो यह कि जो ओला के बाड़ी पार्ट्स हैं उनके ओपर पीप आफ करवाएं या ना करवाएं एक यह कोस्चन है और से रहा हैं क्योंकि एक्च्वल कॉस्टिंग जो हैं पीप और से रहां इक कि काफी जादा लग रही इंस्टिड ओफ की ओला का जो बॉड़ी पार्ट है वो कितने कितने का है तो जो इसकी पूरी फिस्कल बॉड़ी है और इस पे लेबर चार्ज अगर अगर आप लगा दे और पूरा पूरा खर्चा कर दे मतलब इसकी ओवराल बॉड़ी आगे फ्रेंट से लेके साइड गर जाता है और कहीं छोटे में स्क्राइची या क्रैक्स आजाते हैं इस पार्ट को तो बहुत ही शॉर्ट कॉस्टिंग है बहुत जादा कोई कॉस्टिंग नहीं है और यह जो इसकी बॉड़ी है वो नो से साड़े नो हजार के अंदर वित लेवर चार्ज जेस्टी सब इसकी जो बाड़ी है वो ठीक है गिरने वरने पे इतने जादा तूटने का रिस्क नहीं है और मैं कहता हूं अगर एक चांस अगर वो टूट भी जाती है तो इतनी जादा कोश्ट लिनी आप इसली बदलवा सकते हूं एक और बात इसका स्टेंड जो है इसका स्टेंड है 300 से लेके 400 गा जी हां एकनॉमिक है मतलब नॉर्मल स्टेंड जो बइक होते हैं जो पैट्रोल विक के आते हैं वह तकरीबद तहरीम एंड्ड़ से दो को बीच में आते हैं तो यह जो है प्लास्टिक है थोड़ा स्टाइलिश है तो ओविसी बात है साड़े 300 से लेके 400 के ब जो फीचर्स रंसाल का जो वो फीचर्स में गिलेंगे साफ सफ ये लगा गिक हमारे साफ आजार वो डूब चुके हैं इससे बैटरी यह होता कि हम एकसाल का और जीरो डेट लेते और कोई इशु नहीं आता अब हाला कि जो भी procedures हैं वो follow तो करने ही पड़ेंगे तो मैं बता दूँ आपको कि third party insurance में आपकी अपनी गाड़ी जो है वो बिलकुल भी cover नहीं होती है और इसके अलावा जब भी अगर कोई सामने वाले का जो damage होगा वो ही cover होगा आपकी अपनी गाड़ी नहीं cover होती है उसके अंदर डेड़ लाग यानी एक लाग चालिस जार तक का उसकी गाड़ी का coverage मिलेगा damage का और अगर किसी personal को मतलब किसी इंसान को लग जाती है तो उसको साड़े साथ लाग रुपे का जो है total coverage मिलेगा आपके insurance के तहट बट उससे आपको अपनी गाड़ी का कोई भी cover नहीं मिलेगा और आपका damage जो है वो आपको खुदी पे करना पड़ेगा इसलिए हर साल जो है प्रोसीजर्स है उसको follow तो करना ही पड़ेगा हाला कि जैसा भी है but insurance जो है वो बहुत important है अगली बात कर लेते हैं हम दोस्तों की 31 मही वालों का भी dispatch होना चालू हो चुका है जिन जिनकी last 31 मही है उनकी procedures उनके procedures चालू हो चुके हैं लेकिन एक बात बता दू dispatch इसी प्रकार से हो रहे हैं कि कौन easily जो easily मिल जा रहा है जिसको easily deliver किया जा सकता है उसको जो है पहले deliver होगा और जिसको थोड़ा locate करना मुश्किल है उनकी delivery जो है late होगी जी हाँ अब next news यह है कि जो 30 April वालों का जिनक अगर hard and fast कोई चीज फस रही है तब ही जाके उनका dispatch रुक सकता है वरना उनका dispatch हो जाएगा एक खुशकबरी यह है कि आज मेरा scooter कल dispatch हो गया था और आज जो है वहाँ नोटीपी भी clear हो गया तो साड़े आठ पॉने 9000 रुपे कुछ लगे हैं registration में जो कि बिलकुल भी मुझ कब लेंगे कब लेंगे तब तक के लिए बने रही है स्टे ट्यून टू आर चैनल और बहुत सारी updates के साथ हम मिलेंगे एक और update मैं मिस कर रहा था मुवर्स 2.0 जो है वह अभी 100 लोगों को ही मिलेगा बेटा वर्जन में तो मिलते हैं